नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक और आप सबका स्वागत है एक और वीडियो में। तो आज जो मैं ये वीडियो बनाने वाला हूँ वो आ, की के ऊपर है, मीन्स जो आपकी गाड़ी की की है उसके बारे में बनाने वाला हूँ। तो ये जो चाबी है मेरी, ये सेकंड की है मेरी स्विफ्ट की डीजल की, और ये चाबी मैं बहुत दिनों से ढूंढ रहा था, ठीक है। तो ये जो चाबी है ये मुझे मिल गई है और ये ओरिजिनल की नहीं है। ओरिजिनल की क्यों नहीं है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ई होता है। सी ई मीन्स वो कमर्शियल प्रोडक्ट के लिए होता है। वो प्रोडक्ट अगर सी ई सर्टिफाइड है that means वो हेल्थ एंड सेफ्टी इन्वायरमेंट को फुलफिलमेंट कर रहा है, ठीक है। तो मीन्स उस चीज़ को फुल कर रहा है। ये यूरोपियन स्टैंडर्ड के हिसाब से चीज़ें सर्टिफाई करी जाती हैं। और दूसरी बात, यहाँ पे एक जो नंबर होता है चार डिजिट का, वो भी इसमें नहीं है। तो जनरली ये चाबी मैंने आ, मुझे डीलर ने दी थी जब मैंने गाड़ी ख़रीदी थी, तो उसके पास सिंगल की थी, मैंने मुझे मुझे दूसरी की भी चाहिए, तो उसने मुझे दूसरी की बना के दी थी। अब क्या हो गया कि ये जो की है इसकी जो बैटरी है वो डेड हो चुकी है, अब मुझे इसमें नई बैटरी डालनी है। और इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। देखिए, the quality of O E M keys and this one, अगर मैं इसकी बात करूँ जो ये लोकली मेड है, ओ ई एम्स के बराबर तो ये स्टैंडर्ड कहीं भी फॉलो नहीं कर पाते। देखिए, अगर मैं क्वालिटी ऑफ प्लास्टिक की बात करूँ तो ये कहीं ना फ्रेजाइल तरह का है, मीन्स बहुत आसानी से टूट जाएगा, ठीक है। अगर मैं अभी इसे खोलूँगा तो आपको देखेंगे कि अंदर जो है ना पार्ट की जो क्वालिटी है, मीन्स वो प्लास्टिक जो बहुत आराम से टूट जाएंगे। और दूसरी बात जो ये आप ये देख सकते हैं की की जो फोब है ये वाली, ये भी इतनी मुझे स्ट्रॉन्ग नहीं लग रही। तो मतलब मीन्स जब आप गाड़ी, जब मैं डीजल को स्टार्ट करता हूँ अपने गाड़ी को, तो कहीं ना कहीं मुझे इसको डर भी लगता है कि कहीं ना कहीं ये स्नैप ना हो जाए, मीन टूट ना जाए, ठीक है। वो क्यों? क्योंकि जो क्वालिटी है, फिर मैं जैसे मैंने कहा वो मुझे इतनी सही नहीं लगी। तो अब इसको मैं खोलने वाला हूँ, उसके हिसाब से मैं बताऊँगा कि मुझे क्या इसमें कमी रहेगी। तो पर, पर plastic quality is not good. तो इसको खोलने के लिए मैंने एक ये आ, ये लिया हुआ है, एक तरह का ड्राइवर है, स्क्रू ड्राइवर। उसमें ये आता ही है अप्रॉक्सीमेट जो है सौ रुपये का लाया था मैं पूरा सेट, वो सेट मैं आपको दिखा देता, अभी रखा हुआ है मैंने। तो ये खोलने के लिए इसमें two point two point five two point five लगेगा, ठीक है, इसको खोलने के लिए। तो जैसे आप देख सकते हैं इसको मैं इस की के साथ खोल सकता हूँ। अब बात यह है कि जब मैं इसको खोलूँगा, ठीक है, तो क्या होता है ये नट होते हैं ना, ये भी रस्टेड हो जाते हैं over the period of time. अब पर वो ओ ई एम के साथ ये सीन नहीं होता है, ठीक है। ये मैंने देखा है, मेरे पास जो की है जो मैंने बनवाई है वो रस्टेड हो जाती है, पर जो ओ ई एम वाली कीज़ होती है वो ऑक्सीडाइज़ करी जाती हैं। ऑक्सीडाइज़ करने के बाद उसके बाद उसको बनाया जाता है, तो वहाँ पे आपको वो प्रॉब्लम नहीं आती। है इसके कारण क्या होता है, ये नट उसमें फंस जाता है और आप उसे खोलते हैं तो रस्टिंग के कारण वो खुल नहीं पाता, ठीक है। तो ये है, इसको अब हम खोलने वाले हैं। थोड़ा सा आगे पुश करना पड़ेगा मुझे इसको।
ये आ गया और आप ये देख सकते हैं, ये रहा, ठीक है। मेरे हिसाब से आई होप आप लोगों को दिख रहा होगा। तो अब जैसे देखें तो मोस्टली देखिए क्या होता है, जैसे ओ ई एम्स की भी बात करो दस साल के बाद या आप बोलो बारह साल के बाद जब आप रेगुलर यूज़ करते हैं या इसको भी यूज़ करते हैं लोकल को भी, तो ये यहाँ से जो है ना ये प्लास्टिक टूट जाता है, ठीक है। और जब ये टूट जाता है ना तो फिर आपको इशू आता है, क्योंकि एक तरह से इमोबिलाइज़र का काम करता है, ठीक है। अगर ये चाबी अगर आपकी लगी नहीं होगी तो फिर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, तो वो बड़ा इशू आता है। अब इसको मैं जैसे इसको निकालता हूँ, इसको निकालने का सबसे बड़ी तरीका है कि ये जो बटन है ना, यहाँ से आप इसको ऊपर उठाइए, ये आ गया, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इसमें जो है, ये देखिए, ये जब प्लास्टिक के पीसेस ना टूट टूट के गिर रहे हैं इसमें, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। तो ये जो है ये टूटा हुआ है, तो quality of plastic is not up to the mark, ये भी आप देख सकते हैं यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है। अब ये है एक तरह के इसके अंदर चिप होती है, उसमें चिप के यहाँ पे एक सेल होता है, वो सेल निकलेगा फिर इसमें। अब इसको मुझे खोलना पड़ेगा, पहले बहुत केयरफुली इसको खोलना पड़ेगा। तो इसको खोलने के लिए मुझे अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि टाइम इससे लगेगा क्योंकि इसको बहुत टाइट है, ये ऐसे नहीं खुल रहा है। तो इसको मैं आपको पहले खोल कर दिखाता हूँ, फिर आगे वीडियो हम कंटिन्यू करते हैं। तो फाइनली मैंने इसकी जो है ये खोल लिया है। अब खोलते खोलते वक्त क्या हुआ है कि इसमें ना बहुत सारे मेरे जो प्लास्टिक के पार्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये टूट गए हैं, ठीक है। अब देखिए वही मैं कहना चाहता था बार बार कि द क्वालिटी ऑफ लोकल जो कीज़ बनती है उनकी इतनी अच्छी नहीं होती, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है ये प्लास्टिक टूट टूट के निकलते रहते हैं आपके। अब ये मुझे फेविक्विक से जुड़ने पड़ेंगे तब जाके सही होगा। आप देख सकते हैं किस तरह से टूट गई है कीज़, ठीक है। अब क्या है, जो सेल है वो निकाल देता है। और एक चीज़ और मैं इसके साथ कहना चाहूँगा आपको कि जो सेल होते हैं ना, अगर आप मैं बोलूँ कि सेल की जो लाइफ होती है वो आ, लोकल में ना मैंने देखी एक चीज़ नोटिस करी, वो कम होती है इन कंपैरिजन टू अगर मैं उनकी बात करूँ ओरिजिनल वालों की, उसमें मैंने देखे हैं मैंने, क्योंकि एक साल मुश्किल से चलते हैं या, या, या दो साल, ठीक है। तो इसमें सेल जो हमारा लगने वाला है वो यहाँ पे थ्री वॉट का C R one six one six ये लगने वाला है। तो ये चीज़ है मेड इन जापान मैक्सिल है, हाँ, तो ये वाला हम लगाने वाले हैं। देखते हैं इसमें कौन सा हमें मिलता है। अभी मैं जाना, मैंने पीछे वाली की की भी चेंज करी थी, पर उससे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको जोड़ना पड़ेगा। तो मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि देखिए चा, चाबी जब खो जाए तब तो फिर आप तब तो इंश्योर देखिए इंश्योरेंस वाले जो आप की में लेते हैं ना, उसमें थोड़े बहुत पैसे मिला के, तो वो ज़्यादा सही है। वरना क्या है कि अगर आप थोड़ा बहुत थोड़े बहुत सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो ओरिजिनल ले लें। मैं सोच रहा हूँ कि अब इसके हटाने के बाद ना मैं ओ ही ओ ई एम वाले ही लूँगा, ठीक है। थोड़ा अभी थोड़ा मेरा बजट थोड़ा सा हिला हुआ है, मीन्स अभी गाड़ी की सर्विसिंग भी करवानी है तो वो मैंने रोका हुआ है अभी। बट यस, मैं कोशिश करूँगा कि जो की मैं लूँ वो O E M O E M वाली ही लूँ, मतलब मारुति की ओरिजिनल वाली, और उसी को हम प्रेफर करेंगे। पर अभी टाइम भी अभी तक जब तक चल रहा है तो ठीक है। तो अभी क्या है, हम ये सेल लेने वाले हैं, ये लेने जाएंगे, ठीक है, नया लेके आएंगे। और इसको भी मैं फेविक्विक से देखता हूँ ये जुड़ता नहीं जुड़ता, ठीक है। तो ये आपका की आ रहा है, ये आप देख सकते हैं चिप है, ठीक है। लेके चलते हैं और ये सेल लेके आते हैं, क्या कॉस्टिंग पड़ेगी मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके ओके तो फाइनली मैं इसका सेल लेके आ गया हूँ। तो सेल में मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो सेल है ये C R one six one six है, बट जो ये सेल है ना वो जनरली इस जो Key fob है इस पर नहीं लगता है, इसको हम अलग कर देते हैं। जो सेल लगता है वो generally C R one six two zero लगता है। अब मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च करी इंटरनेट में, तब मुझे पता लगा कि जो ये वाला सेल है, ये वाला जो नंबर है वो इसके साथ कंपेटेबल है। ये भी इसके साथ रख सकता है, बट जो इसकी थिकनेस है, इसकी मोटाई है, वो ज़्यादा है। अगर मैं इसको अभी निकालता हूँ, ठीक है, इसको मैं निकाल देता हूँ, तो आप देखेंगे इसकी और इसकी थिकनेस में थोड़ा काफ़ी डिफरेंस है, ठीक है। तो ये थिकनेस का है सारा गेम। तो ये सिक्सटीन ट्वेंटी थोड़ा सा मोटा होता है और ये सिक्सटीन सिक्सटीन थोड़ा पतला होता है। तो ये भी थ्री वोल्ट है, ये भी थ्री वोल्ट है। तो अब हम इसके साथ इंस्टॉल करने वाले हैं। अब क्या है कि यही ना प्रॉब्लम आती है, मीन्स जब भी आप कहीं आफ्टर मार्केट से चीज़ें बनवाते हो ना तो उसमें यही इशू आता है, ठीक है। तो अब इसको हम इंस्टॉल करने वाले हैं। ये मैंने फेविक्विक से चिपकाया हुआ है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा इशू इसमें आएगा। ओके, जो तो ये की है इसमें मैंने सेल डाल दिया। एक बार चेक करते हैं ये वर्कआउट कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ठीक है, तो जो सेल है वो मैंने इसमें डाल दिया और ये वर्कआउट कर रहा है। तो इसी के साथ मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आ, हो सके तो आप ओरिजिनल की बाय करने की कोशिश करें, वरना अगर आपका बजट नहीं बनता तो आप ये कंसिडर कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं जो है वीडियो क्लोज़ करता हूँ। इनकेस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे please do like, share and comment. Thank you.